आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है, महाधमनी एवं उनकी मुख्य शाखाओं में रक्त प्रवाह का दबाव कहलाता है। तो यहाँ पर हमें एक रिक्त स्थान दिया हुआ है जहाँ पर हमें पूछा है कि जो महाधमनी होती है, ठीक है, महाधमनी, इसके अंदर क्या होता है, महाधमनी के अंदर और उसकी शाखाओं में रक्त प्रवाह के द्वारा क्या होता है, रक्त प्रवाह के द्वारा एक दबाव उत्पन्न होता है। यह क्या कहलाता है? तो इस दबाव को क्या कहते हैं? रक्तचाप कहते हैं। क्या कहते हैं? रक्तचाप कहते हैं। तो ये हमारा रक्तचाप कैसे उत्पन्न होता है कि जब रक्त जो होता है यह जब महाधमनी यानी कि महाधमनी और उसकी शाखाएं जो हैं या फिर उससे निकली हुई जो नलिकाएं हैं उनसे होकर गति करेगा, तो गति करते समय यह महाधमनी की जो दीवारें या इसकी शाखाओं की जो दीवारें होती हैं उस पर एक दाब प्रत्यारोपित करता है जिसे हम रक्तचाप कहते हैं। ये रक्तचाप हमारा सिस्टोलिक होता है 120 और डायस्टोलिक होता है 80 M M H G, M M H G, ठीक है। यानी कि सिस्टोलिक यानी कि जब हृदय संकुचित होता है तो रक्तचाप होता है 120 एम एम एच जी और जब हृदय हमारा शिथिल या शिथिल या शांत हो जाता है तो उस समय 80 एम एम एच जी हमारा रक्तचाप होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे प्रश्न का उत्तर होगा रक्तचाप। दबाव क्या कहलाता है, यहाँ पर लिख लेते हैं, रक्तचाप कहलाता है। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।